अगर आप अपने घर के लिए एक फुली ऑटोमेटिक washing machine लेना चाहते हो तो ये वास्तव में बहुत कंफ्यूजिंग काम है, क्योंकि यहाँ पर मैंने एक चीज ऑब्जर्व करी है कि बहुत से लोगों को यहाँ पर नहीं पता है कि टॉप लोडिंग washing machine लेनी चाहिए या फ्रंट लोडिंग washing machine लेनी चाहिए। ज्यादातर लोगों का मानना है कि जो फ्रंट लोडिंग washing machine होती है वो ज्यादातर वेस्टर्न कंट्रीज में यूज होती है, इंडिया के लिए तो सबसे बढ़िया है टॉप लोडिंग washing machine. और वहीं पर बहुत से लोगों को पता ही नहीं है कि आपके लिए, आपके घर के लिए एग्जैक्टली किस तरीके की washing machine जरूरी है। तो इस चीज को, इस कंफ्यूजन को दूर करने के लिए दोस्तों आज हम आप लोगों के सामने आ गए हैं। यहां पर हम आज आप लोगों से बात करने वाले हैं कि टॉप लोडिंग washing machine और फ्रंट लोडिंग washing machine, इन दोनों में से आप लोगों को आपकी रिक्वायरमेंट, आपके घर के लिए कौन सी washing machine कंसीडर करनी चाहिए। इन डेप्थ रिव्यू होने वाला है दोस्तों और बहुत सारी चीजें आप लोगों को इस वीडियो में जानने को मिलेगी, तो प्लीज मेक श्योर कि वीडियो को आखिरी तक देखें, क्योंकि एक एक पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट इस वीडियो में होने वाला है। इस वीडियो में हम टॉप लोडेड washing machine और फ्रंट लोडेड washing machine के डिफरेंस के बारे में बात करने वाले हैं। कौन सी washing machine किस चीज में बेहतर है और किसके लिए काम करेगी। इसके अलावा वीडियो के आखिर में हम आप लोगों को टॉप best washing machine भी सजेस्ट करने वाले हैं। तो hey guys, this is Prashant Chaudhary, welcome to product Bazaar, let's dive into the video. तो सबसे पहले कुछ मेजर डिफरेंस की बात कर लेते हैं जो टॉप लोडेड washing machine में और फ्रंट लोडेड washing machine में होता है। जो टॉप लोडेड washing machine होती है उनमें बेसिकली आप ऊपर से कपड़े डालते हो, टॉप से जो है आपको कपड़े लोड करने पड़ते हैं। वहीं पर फ्रंट लोडिंग washing machine में आपको आगे से कपड़े डालने पड़ते हैं। टॉप लोडेड washing machine में वर्टिकल ड्रम आप लोगों को मिलता है, वहीं फ्रंट लोडिंग washing machine में आप लोगों को हॉरिजॉन्टल ड्रम देखने को मिलता है। Top loading washing machine compact होती है, काफी कम स्पेस में फिट हो जाती है और इनका प्राइस भी थोड़ा सा कम होता है। वहीं पर फ्रंट लोडिंग washing machine थोड़ा सा ज्यादा एरिया ऑक्यूपाई करती है, लेकिन इसमें आपको काफी सारे एडवांस और एक्चुअल में काम के फीचर्स भी मिल जाएंगे with so many different wash programs. अब यहां तक आप लोग सोच रहे होंगे कि हमें तो ये चीज पता है, इसमें तो कोई खास बात हमें लगी नहीं, लेकिन खास बात है जहां पर टॉप लोडिंग washing machine में आप लोगों को वर्टिकल ड्रम मिलता है and front loading washing machine में आप लोगों को हॉरिजॉन्टल ड्रम मिलता है, तो यहां पर बहुत सारे कॉन्सेप्ट्स और चीजें चेंज हो जाती है जिसके बारे में हम बात करेंगे। लेकिन उससे पहले थोड़ा कंपैरिजन कर लेते हैं। सबसे पहले प्राइस की बात करते हैं तो top loading washing machine front loading washing machine से काफी सस्ती आती है। लगभग तेरह चौदह पंद्रह हजार से शुरू होकर फोर्टी थाउजेंड रुपीज तक आपको फ्रंट लोडिंग washing machine मिल जाएगी। लेकिन सस्ती होने का मतलब ये नहीं है कि आपको लाइफ टाइम सस्ती पड़ेगी। टॉप लोडेड washing machine का रनिंग कॉस्ट, इलेक्ट्रिसिटी का कॉस्ट दोस्तों बहुत ज्यादा होता है और वाटर कंजप्शन, पानी का यूजेज भी टॉप लोडिंग washing machine में बहुत ज्यादा होता है अगर कंपेयर करें फ्रंट लोडिंग washing machine से। Front loading washing machine usually महंगी आती है, बीस हजार से शुरू हो जाती है और लेने को तो एक डेढ़ लाख रुपए तक आप फ्रंट लोडिंग washing machine ले सकते हो। लेकिन फ्रंट लोडिंग washing machine में जो इलेक्ट्रिसिटी होती है और जो पानी होता है वो बहुत ज्यादा कम यूज होता है। अगर कंपेयर करें टॉप लोडिंग washing machine से तो लगभग 40% कम इलेक्ट्रिसिटी एंड वाटर आप लोगों की washing machine लेने वाली है फ्रंट लोडिंग washing machine. ये एक मेन फैक्टर हो जाता है washing machine को लेने से पहले कंसीडर करने के लिए, क्योंकि washing machine हमारे घरों में, इंडियन हाउस होल्ड में तो भाई आठ आठ दस दस साल लोग चलाते हैं, तो 10 साल तक आप जब भी उसको चलाओगे, दो दिन में दो घंटे, तीन घंटे, एक घंटा जब भी चलाओगे, तब तक आप लोगों को एक्स्ट्रा पानी का कॉस्ट भी पे करना पड़ेगा एंड एक्स्ट्रा इलेक्ट्रिसिटी का कॉस्ट भी पे करना पड़ेगा। अब सेकंड थिंग है भाई, यूजेज का कंपेरिजन करते हैं। तो जो टॉप लोडिंग washing machine होती है उनको यूज करना काफी सिंपल होता है, काफी आसान होता है। नॉर्मली कपड़े डालो, कुछ वॉश प्रोग्राम्स होंगे, उनको आप सिलेक्ट करके इजीली कपड़ों को वॉश कर सकते हो। वहीं पर फ्रंट लोडिंग washing machine में कपड़े धुलना थोड़े से कॉम्प्लिकेटेड हो जाता है, जो इंसान पहली बार कपड़े धुल रहा होगा, क्योंकि उसमें बहुत सारे एडवांस फीचर्स आप लोगों को मिल जाएंगे, बहुत सारी चीजें अलग से मिलती है, कई अलग अलग तरीके के वॉश प्रोग्राम्स भी आपको देखने को मिल जाएंगे। इसके अलावा एक और मेजर डिफरेंस होता है कि जो टॉप लोडिंग washing machine होती है वो इजी रहती है यूज करने के लिए, क्योंकि आपको खड़े होकर बेसिकली कपड़े डालने पड़ते हैं। वहीं पर फ्रंट लोडिंग washing machine में आप लोगों को झुकना पड़ेगा कपड़े डालने के लिए। और यहाँ पर एक और चीज है, टॉप लोड washing machine में आप अपनी वॉश साइकिल के बीच में अलग से ऊपर से पानी भी ऐड कर सकते हो और एक्स्ट्रा क्लोथ्स भी ऐड कर सकते हो, लेकिन ये चीज आप फ्रंट लोडिंग washing machine में नहीं कर सकते, क्योंकि उसका डोर आगे की तरफ होता है। तो एक बार पानी डालने के बाद में आप उसमें कपड़े भी ऐड नहीं कर सकते एंड पानी भी ऐड नहीं कर सकते। और दूसरी चीज ये रही कि फ्रंट लोडिंग washing machine में आप मैनुअली तो पानी कभी भी ऐड नहीं कर सकते, आपको डायरेक्ट वॉल से ही टैप वाटर डायरेक्टली कनेक्ट करके ऐड करना पड़ेगा। तो यहां तक आप लोगों को लग रहा होगा कि यार टॉप लोड washing machine ही ज्यादा बढ़िया है, फिर फालतू में क्यों फ्रंट लोड washing machine लेनी। तो रुकिए दोस्तों, थोड़ा रुकिए, इस वीडियो को पूरा देखिए, तब आप लोगों को समझ में आ जाएगा। वॉश क्वालिटी की बात कर लेते हैं। जो washing machine का एक ही काम होता है, कपड़े धुलना। इसके अलावा आपको कंपनी दुनिया भर के फीचर्स बता बता के पागल बनाती रहती है, हम अपने washing machine में ये दे देते हैं, ये दे देते हैं, उनका कोई काम नहीं होता, वो सिर्फ दिखावे के नाम होते हैं। यहां पर बात करें अगर हम वॉश क्वालिटी की, तो टॉप लोडिंग washing machine में वर्टिकल ड्रम होता है। वर्टिकल ड्रम होने की वजह से सारे कपड़े पानी में डूब जाते हैं, वर्टिकली रहते हैं, और इसके बाद में इसमें वर्टिकल मूवमेंट होता है, जिसकी वजह से पानी में प्रॉपर डिटर्जेंट मिल नहीं पाता है, आपके कपड़े उतने अच्छे से नहीं धुल पाते हैं। और एक और बहुत जरूरी चीज होती है कि वर्टिकल ड्रम है तो जब आपका ड्रम घूमेगा आपके कपड़े भी घूमेंगे, बार बार वो इधर उधर इधर उधर लगेंगे, आपके कपड़ों के फैब्रिक्स भी थोड़े बहुत खराब होते हैं एंड वॉश क्वालिटी भी उतनी ज्यादा बेटर नहीं रहती है अगर कंपेयर करोगे फ्रंट लोड washing machine से। फ्रंट लोड washing machine में हॉरिजॉन्टल ड्रम होता है, हॉरिजॉन्टल ड्रम बहुत ईजी रहता है मूव करने में, एंड जब आपके कपड़े वॉश होते हैं तो वो इस साइकिल में वॉश होते हैं, जिसकी वजह से वो मुड़ते तुड़ते नहीं है, इधर उधर ड्रम में नहीं लगते हैं। और बात करें वॉश क्वालिटी की, तो टॉप लोडेड washing machine से बहुत ज्यादा अच्छी क्वालिटी रहती है कपड़ों की अगर हम front loading washing machine use करें तो। फ्रंट लोडिंग washing machine में अलग अलग एंगल्स से कपड़े धुलते हैं और बहुत सारे फीचर्स होते हैं। तो जो डेलिकेट कपड़े होते हैं, सर्दियों के कपड़े हुए जो जिनमें थोड़ी रुई होती है या कुछ ऊन वाले कपड़े, उनको काफी अच्छे तरीके से बहुत ही प्यार से आप लोग फ्रंट लोड washing machine में धुल सकते हो। यहां पर पानी की बात करें तो जब कपड़े धुलते time top loading washing machine में आप लोगों को एक ही बार पानी डालना है, लेकिन फ्रंट लोड washing machine में तीन बार पानी डालने की जरूरत पड़ती है। मतलब वो washing machine ऑटोमेटिकली तीन बार पानी यूज करती है, थोड़ा थोड़ा करके थोड़ा थोड़ा करके अपने जो है अंदर पानी लेती रहती है।
और तीन बार पानी भरने के बाद में भी टॉप लोडिंग washing machine से 40 परसेंट कम पानी का यूजेज करती है front loading washing machine. Top load में बेसिकली चर्निंग एक्शन होता है, ऐसे कपड़े धुलते हैं, एंड फ्रंट लोड में आपको टम्बलिंग एक्शन मिलता है, बेसिकली ऐसे कपड़े आपके धुलते हैं। तो वॉश क्वालिटी, आपके कपड़ों की धुलने की क्वालिटी बहुत ज्यादा अच्छी होती है फ्रंट लोड washing machine में। इलेक्ट्रिसिटी भी सेव होती है एंड वाटर कंजप्शन भी सेव होता है अगर आप लोग front load washing machine consider करते हो तो। अब नेक्स्ट पॉइंट की बात करते हैं भाई, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है, वो है ड्राइंग साइकिल। जितना कपड़ों को धोना इंपॉर्टेंट है उतना ही इंपॉर्टेंट है कपड़ों को सुखाना। और ये चीज टोटली डिपेंड करती है आपकी washing machine के स्पिन पर। स्पिन का मतलब आपकी washing machine कितना रोटेशन पर मिनट लेती है। जितने ज्यादा आरपीएम होगा, जितने ज्यादा रिवोल्यूशन रोटेशन पर मिनट होगा, उतने अच्छे से आपके कपड़े ड्राई होंगे। अब टॉप लोडेड washing machine की बात करें दोस्तों, तो टॉप लोडेड washing machine में 600, 700 या मैक्सिमम 800 रेवोल्यूशन पर मिनट आप लोगों को मिल जाएंगे। लेकिन वहीं पर अगर हम बात करें फ्रंट लोडिंग washing machine, बहुत ध्यान से सुनना इस चीज को, तो फ्रंट लोडिंग washing machine में आप लोगों को ज्यादा रेवोल्यूशन मिलते हैं, लगभग 1000 रोटेशन पर मिनट आप लोगों को फ्रंट लोडिंग washing machine में मिल जाते हैं। अब एक चीज यहां पर जो समझने वाली है, गौर करने वाली है, वो ये है कि जब आपके कपड़े 800, 600 या 1000 रोटेशन पर मिनट पे घूमेंगे तो उनका फैब्रिक कितना ज्यादा डैमेज होगा, ये चीज कंसिडर करने वाली है। कपड़े बहुत जल्दी खराब हो जाते हैं। तो यहां पर जो मेन फैक्टर है दोस्तों वो आता है ड्रम का। जो वर्टिकल ड्रम रहता है उसमें जब कपड़े घूमते हैं वो ड्रम भी हिलता है तो कपड़ों की क्वालिटी खराब हो जाती है। लेकिन फ्रंट लोडिंग washing machine में हॉरिजॉन्टल ड्रम रहता है, तो ग्रेविटी के हिसाब से वो उसी तरीके से घूमता है, कपड़े आपके ड्राई उसी हिसाब से होते हैं, ज्यादा इधर उधर लगते नहीं है, टूटते मुड़ते नहीं है एंड बहुत ही अच्छी क्वालिटी के साथ में धुल के सूख के रेडी हो जाते हैं। तो कपड़े धोने के साथ साथ में कपड़े सुखाने के लिए भी front load washing machine best choice होती है। अब नेक्स्ट पॉइंट है भाई मेंटेनेंस। मेंटेनेंस बहुत जरूरी चीज होती है। washing machine हम लोग तो अपने घर में आठ से दस दस साल चलाते हैं। तो बात करें टॉप लोडेड washing machine में तो आपको एज सच कोई ज्यादा मेंटेनेंस नहीं देना पड़ता है। कोई ऐसी प्रॉब्लम अगर आ गई वो तो किसी भी washing machine में आ सकती है, लेकिन यूजुअली आप लोगों को कोई मेंटेनेंस नहीं देना पड़ता। लेकिन फ्रंट लोड washing machine की बात करोगे तो फ्रंट लोड में आगे की तरफ डोर होता है और उस डोर को लॉक करने के लिए एक गैस्केट और सील होती है, तो उसके खराब होने के चांसेस हो जाते हैं over the period of time और उसको आपको अलग से जाके बाद में रिप्लेस कराना पड़ सकता है। बाकी इसके अलावा और जो मेंटेनेंस कॉस्ट है वो दोनों मशीन्स में सेम मिलता है, बट ये जो चीज मैंने आप लोगों को बताई ये डेफिनेटली कंसिडर करने वाली है। अब बात कर लेते हैं भाई फीचर्स की और फैब्रिक केयर की। तो फीचर्स फैब्रिक केयर में भाई जो टॉप लोडेड washing machine होती है उनमें कम फीचर होते हैं और जो फ्रंट लोडेड washing machine होती है उनमें बहुत ज्यादा एडवांस फीचर होते हैं, अच्छी वॉश साइकिल्स और वॉश प्रोग्राम्स आप लोगों को फ्रंट लोड washing machine में देखने को मिल जाएंगे। बात करें फैब्रिक केयर की तो जैसे कि मैंने आपको पहले बताया Front load washing machine बहुत ज्यादा बेटर होती है आपके कपड़ों के लिए। अगर आप एक्सपेंसिव क्लोथ धुलते हो, अलग-अलग तरीके के डेलिकेट वॉशिंग आप लोगों को चाहिए, तो आप लोगों को डेफिनेटली यहाँ पर front load washing machine consider करनी चाहिए। और यहाँ पर टॉप लोडिंग washing machine में नॉइज बहुत ज्यादा होती है, थोड़ी बहुत वाइब्रेट भी करती है, लेकिन front load washing machine काफी ज्यादा साइलेंट रहती है। तो इन सभी पॉइंट्स के बाद में यहाँ पर ये क्वेश्चन आता है कि कौन सी washing machine फाइनली कंसिडर करनी चाहिए। तो भाई मेरे अकॉर्डिंग अगर आप लोगों का बजट कम है तो आप definitely top loading washing machine consider कर सकते हो, मेंटेनेंस वही नॉर्मल रहता है, लेकिन लॉन्ग टर्म में आपको ज्यादा इलेक्ट्रिसिटी बिल पे करना पड़ेगा एंड वाटर कंजप्शन भी आप लोगों का ज्यादा होगा। एंड अगर आप लोगों को अलग-अलग तरीके के कपड़े धुलने हैं, अच्छी वॉश चाहिए अपने कपड़ों में, आपके कपड़े के फैब्रिक हमेशा बने रहें, इसके अलावा इलेक्ट्रिसिटी कंजप्शन भी कम हो और पानी का इस्तेमाल भी कम से कम हो, क्योंकि पानी बहुत ज्यादा जरूरी है। एंड आप लोगों को काफी एक्सपेंसिव, डेलिकेट, अलग-अलग तरीके के कपड़े धुलने होते हैं, तो आप लोगों को अपने लिए front load washing machine ही कंसीडर करनी चाहिए, क्योंकि वो आप लोगों के लिए सबसे बेस्ट ऑप्शन होने वाला है। अब front load washing machine लेनी है तो कौन सी ले और टॉप लोड washing machine लेनी है तो कौन सी ले, तो ये भी मैं आप लोगों को बता देता हूं, लेकिन उससे पहले बात कर लेते हैं कैपेसिटी की। अगर आपके घर में दो से तीन फैमिली मेंबर है तो छह से साढ़े छह केजी की washing machine आप लोगों के लिए इनफ रहेगी। अगर आप लोगों के घर में तीन से चार फैमिली मेंबर है तो सात केजी, साढ़े सात केजी तक की washing machine आप कंसिडर कर सकते हो। इससे ज्यादा मेंबर है तो आप eight KG and so on capacity में washing machine कंसिडर कर सकते हो। अब यहाँ पर सबसे पहले टॉप लोडिंग washing machine की बात कर लेते हैं, फिर फ्रंट लोड washing machine की बात करेंगे। तो यहाँ पर हम आप लोगों को इंडिया में आने वाली तीन सबसे बेहतरीन top loading washing machine suggest करने वाले हैं। सबसे पहली चॉइस दोस्तों हमारी तरफ से होने वाली है Whirlpool की तरफ से आने वाली seven K G five star inverter washing machine. बहुत ही बेहतरीन प्रोडक्ट है दोस्तों, Whirlpool ब्रांड का आप लोग जानते होंगे। बहुत कम मेंटेनेंस के साथ में बहुत ही अच्छा और पावरफुल मोटर आप लोगों को इस washing machine में मिल जाएगा। और आज की डेट में अट्ठारह से उन्नीस हजार रुपए के प्राइस रेंज में आप लोगों को washing machine इजीली मिल जाएगी। लिंक इसका मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। दूसरी washing machine की बात करते हैं, दूसरी आती है भाई Bosch की seven K G five star fully automatic top loading washing machine. ये भी बहुत बेहतरीन प्रोडक्ट है दोस्तों, Bosch की तरफ से आने वाला। जिस प्रीमियम क्वालिटी में आप लोगों को ये washing machine मिलेगी एंड जिस तरीके से ये आपके कपड़ों को वॉश करेगी वो बहुत ही शानदार रहने वाला है। साढ़े अट्ठारह हजार रुपए के बजट में आज की डेट में आप डेफिनेटली इस washing machine को भी कंसिडर कर सकते हो। इसका भी लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और थर्ड नंबर पे आती है भाई LG की तरफ से आने वाली eight K G inverter five star rating वाली fully automatic top loading washing machine. ये भी one of the best product है दोस्तों टॉप लोडिंग washing machine में LG की washing machine. हालांकि ये जितनी भी washing machine बता रहा हूं ये अलग-अलग कैपेसिटी में आती है, आपको किसी भी कैपेसिटी में चाहिए हो आप खरीद सकते हो। सभी के लिंक मैं आप लोगों के लिए नीचे डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। बट ये तीन washing machine ही टॉप लोडिंग में हम आप लोगों को सजेस्ट करेंगे। अब बात करते हैं इंडिया में आने वाली तीन सबसे बेहतरीन फ्रंट लोड washing machine के बारे में। सबसे पहला ऑप्शन हमारी तरफ से यहाँ पर रहेगा दोस्तों सैमसंग का six K G front load fully automatic washing machine. बहुत ही बेहतरीन प्रोडक्ट है, फाइव स्टार रेटिंग के साथ में आप लोगों को ये washing machine मिलती है, सैमसंग की तरफ से है, तो आपको ना तो आफ्टर सेल सर्विस में कोई दिक्कत आएगी और ना ही मेंटेनेंस में आपको कोई इश्यू आने वाला है। प्राइस की बात करें तो बहुत ही कम प्राइस है, लगभग 22 से 23,000 रुपीज के बीच में इसका प्राइस आज की डेट में रहता है।
और इसका लिंक भी मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। सेकंड नंबर पर आती है भाई IFB की 7 केजी में fully automatic front loading washing machine. अब जैसे कि मैंने आपको बताया पहले, ये अलग अलग कैपेसिटी में आती है, 6 केजी में भी आ जाएगी, उससे ऊपर भी आ जाएगी, but one of the best products रहने वाले हैं IFB के। बहुत ही अच्छी ब्रांड है दोस्तों, बहुत अच्छी क्वालिटी आप लोगों को मिलती है एंड काफी कम नॉइज के साथ में आप लोगों को ये washing machine मिल जाती है। Built in heater, three D wash program जैसी दुनिया भर की टेक्नोलॉजी आप लोगों को इस washing machine में मिल जाएगी। प्राइस की बात करते हैं तो आज की डेट में twenty nine to thirty thousand के बीच में इस washing machine का प्राइस है। लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, आप चेकआउट कर सकते हैं। लेकिन अब बात करते हैं हमारी लिस्ट में आने वाले थर्ड नंबर के प्रोडक्ट की तरफ। थर्ड नंबर पर आती है भाई यहाँ पर Bosch की तरफ से आने वाली eight K G fully automatic front loading washing machine. Bosch के प्रोडक्ट जैसे कि मैंने टॉप लोडिंग में बताया बहुत ही बेहतरीन एंड एडवांस क्वालिटी के प्रोडक्ट होते हैं। आप लोग अगर Bosch की washing machine या कोई भी प्रोडक्ट लोगे तो उनमें आपको प्रीमियमनेस अलग ही मिल जाएगी, खूब सारे फीचर्स अलग अलग तरीके के एंड काफी अलग अलग टेक्नोलॉजी आपको इस washing machine में मिल जाएगी। और बात करें प्राइस की तो आज की डेट में ये washing machine आपको थर्टी फाइव थाउजेंड रुपीज में मिलने वाली है। इस washing machine का और जितनी भी washing machine है हर एक कैपेसिटी में सभी का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। लेकिन यहां पर मेरा पर्सनल सजेशन जो आप लोगों को रहने वाला है वो ये रहने वाला है कि बजट इशू ना हो और आप लोगों के मन में थोड़ा डामाडोल हो कि फ्रंट लोड washing machine ले या टॉप लोडिंग washing machine ले, तो आप कोशिश कीजिए अगर आप लोगों को कोई दिक्कत ना हो, बजट में कोई प्रॉब्लम ना हो, front load washing machine लेने की। कौन सी washing machine लेनी है वो मैंने आप लोगों को सजेस्ट करी दी है। बाकी ये आप लोगों पे डिपेंड करता है कि आपके घर के लिए, आपकी रिक्वायरमेंट के लिए कौन सी washing machine आप लोगों को लेनी चाहिए, भले ही वो टॉप लोडिंग washing machine हो या फ्रंट लोड washing machine हो। ये वीडियो दोस्तों मैं इसी वजह से लेके आया था क्योंकि ये कंफ्यूजन बहुत लोगों को रहता है एंड बहुत से लोगों को इन washing machine के बीच में डिफरेंस नहीं पता है, जिनकी वजह से अच्छे खासे पैसे लगा के भी लोग गलत फैसला ले लेते हैं और इस चीज से दोस्तों हमें फर्क पड़ता है। इसी वजह से इस तरीके की वीडियोस हम आप लोगों के सामने लेके आते रहते हैं। अगर आप लोगों को कोई भी washing machine परचेज करनी हो सभी के लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। दोस्तों अगर ये वीडियो आप लोगों को हेल्पफुल साबित हुई हो तो अपनी इस वीडियो को लाइक करके अपने इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लेना, क्योंकि आप लोगों के एक सब्सक्रिप्शन से हमें बहुत फर्क पड़ता है। मिलते हैं इसी तरीके किसी और वीडियो में। Thanks for watching. Prashant Chaudhary.